हे चैम्प्स, मेरा नाम है Lakshay Verma और आज हम एक novel समझेंगे जिसका नाम है feed. इस novel को M.T. Anderson ने लिखा है। M.T. Anderson एक अमेरिकन राइटर था यंग एडल्ट फिक्शन का। एंडरसन क्वालिफाइड है Saint Mark School, Harvard College, University of Cambridge और सायराकूज यूनिवर्सिटी से। तो चलिए बिना आपका टाइम वेस्ट करे हम इस novel को इजी लैंग्वेज में समझते हैं। novel की शुरुआत होती है प्रोटैगनिस्ट से, जिसका नाम है टीटस। टीटस के फ्रेंड्स मार्टी, लिंक, कैलिस्टा, लोगा और क्वेंडी वेकेशन पर मून पर जा रहे हैं। टीटस और उसके फ्रेंड्स को एक पार्टी में एंट्री नहीं मिली क्योंकि उन्होंने रेड और वेट लुकिंग कपड़े पहने थे। वो सब डिसाइड करते हैं और रिकोशेट लॉन्च पहुंच जाते हैं। वहां पर टीटस नोटिस करता है कि वॉयलेट उसको देख रही है। वॉयलेट उस लॉज में थी। क्वेंडी को अभी भी बुरा लग रहा था कि उन्हें कपड़ों की वजह से पार्टी में एंट्री नहीं मिली, लेकिन वॉयलेट क्वेंडी को कंफर्टेबल फील कराती है। मार्टी और लिंक वॉयलेट में इंटरेस्टेड हैं, लेकिन वॉयलेट का फोकस टीटस पर है। उस पार्टी में एक ओल्ड मैन आता है और टीटस और उसके फ्रेंड्स की feed हैक कर लेता है। टीटस और उसके फ्रेंड्स डिस्कनेक्ट हो जाते हैं feed नेट से। वॉयलेट, टीटस और उसके फ्रेंड्स हॉस्पिटल में उठते हैं जो कि मून पर ही है। बिना feed के सब एक दूसरे को घूर रहे थे। वॉयलेट के अलावा सभी के पेरेंट्स मिलने आते हैं अपने बच्चों से। टीटस और वॉयलेट शेयर करते हैं अपने इंटीमेट मोमेंट्स को उस हॉस्पिटल में। कुछ दिनों बाद उन सभी की feed रिस्टोर हो जाती है और सारे फ्रेंड्स बहुत खुश हो जाते हैं। अब क्वेंडी जेलस है कलिस्टा से क्योंकि कलिस्टा लिंक को डेट कर रही है। लोगा को ऐसा फील हो रहा है जैसे कुछ हुआ ही ना हो क्योंकि उसकी feed हैक नहीं हुई थी। सब फ्रेंड्स क्वेंडी के घर पर पार्टी करते हैं क्योंकि क्वेंडी के पेरेंट्स बाहर गए हैं। टीटस और वॉयलेट एक दूसरे को डेट करना शुरू करते हैं। वॉयलेट बताती है टीटस को कि उसका फीडवेयर ज़्यादा डैमेज हुआ हैक होने के टाइम। टीटस और वॉयलेट काफ़ी क्लोज हो जाते हैं और टीटस देखता है कि वॉयलेट को पैरालिसिस अटैक आ रहे हैं क्योंकि उसकी feed डैमेज है। उन सभी की feed वापस हैक हो जाती है और उनको एक ग्राफिक न्यूज़ दिखती है दंगों की। Violet feed tech customer assistance को रिपोर्ट करती है कि वो सिर्फ एडवर्टाइजमेंट्स देख पा रही है। वॉयलेट टीटस को बताती है कि उसकी feed मैल फंक्शन कर रही है और उसकी बॉडी के बेसिक फंक्शन फेल हो चुके हैं। टीटस वॉयलेट को कंफर्ट करता है। वॉयलेट को एक और अटैक आता है जिसकी वजह से वॉयलेट क्वेंडी को एक मॉन्स्टर कहती है। वॉयलेट अटैक की वजह से टीटस को स्लैप करने वाली थी और वॉयलेट चोक करती है और लिम्प हो जाती है।
हॉस्पिटल में वॉयलेट टीटस से माफ़ी मांगती है जो भी उसने क्वेंडी के बारे में बोला या टीटस को हार्म करने की कोशिश की उसके लिए। वॉयलेट बताती है कि उसकी एक साल की मेमोरी जा चुकी है अटैक की वजह से और उसके पास अब ज़्यादा टाइम नहीं है। क्वेंडी टीटस को कहती है कि वो वॉयलेट को बेटर ट्रीट करे, लेकिन टीटस वॉयलेट के मैसेजेस का रिस्पॉन्ड नहीं करता। वॉयलेट को टीटस का मैसेज कई दिनों से नहीं मिला। वो टीटस के घर जाती है और उसको इनवाइट करती है वीकेंड ट्रिप पर। टीटस बहुत ही अनकंफर्टेबल था वॉयलेट के साथ और वो कन्फेस करता है कि उसने वॉयलेट के साथ रहने को साइन नहीं किया जब वो मर रही है। वॉयलेट और टीटस ब्रेकअप कर लेते हैं। टीटस डेट करने लगता है क्वेंडी को। कुछ महीनों बाद टीटस को वॉयलेट के फादर का मैसेज आता है। मैसेज यह था कि वक्त आ गया है, यानी कि वॉयलेट की डेथ पास है। टीटस वॉयलेट से मिलने जाता है और वॉयलेट के फादर टीटस को बहुत गुस्सा करते हैं। कुछ दिनों बाद टीटस वॉयलेट से वापस मिलने जाता है। वॉयलेट आखिरी साँसें ले रही थी। टीटस वॉयलेट को नई स्टोरीज बताता है दुनिया की और वॉयलेट को कहता है कि वो वॉयलेट को हमेशा याद रखेगा।